हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। मैं प्रिया खंडेलवाल, Priya संग पूजन चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ दोस्तों। आशा करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर बनी होगी। हम सभी के घर में रसोई घर होता है, यानी कि किचन, वो हमारे घर का सबसे महत्वपूर्ण स्थान होता है दोस्तों। रसोई घर में माँ अन्नपूर्णा का वास होता है। दोस्तों, हमें अपने किचन से कुछ चीज़ों को कभी ख़त्म नहीं होने देना चाहिए, क्योंकि उन चीज़ों के ख़त्म होने से हमारे घर में बरकत नहीं होती, कंगाली आ जाती है, निगेटिविटी बढ़ती है। तो दोस्तों, आपको ध्यान में रखना है कि आपको कुछ चीज़ों को ख़त्म नहीं होने देना चाहिए। वैसे तो दोस्तों दोस्तों पहली चीज़ है अनाज। अनाज को हम कनक भी बोलते हैं। दोस्तों, कई बार क्या होता है कि हमारे घर में जब आटा ख़त्म हो जाता है, अनाज ख़त्म हो जाता है, तब हम दूसरा आटा मंगवाते हैं दोस्तों। तो ऐसा हमको बिल्कुल कभी भी नहीं करना चाहिए। इससे हमारे घर में धन की कमी होती है और इससे हमारे घर में लक्ष्मी रुष्ट हो जाती हैं। तो आप एक मुट्ठी ही आटा उस बर्तन में छोड़ के रखें, लेकिन पूरा आटा कभी भी ख़त्म ना होने दें। दोस्तों, हमें बर्तन को कभी भी झाड़ना नहीं चाहिए, इससे लक्ष्मी जी तो रुष्ट होती ही हैं और हमारी जो मान प्रतिष्ठा है उसमें भी कमी आती है। तो कभी भी अपने अनाज के डब्बे को खाली ना छोड़ें, अपने आटे के डब्बे को हमेशा कुछ आटा उसमें छोड़ कर रखें, पूरा खाली। तो दूसरी चीज़ है हल्दी। हल्दी लक्ष्मी जी का प्रतीक माना गया है, बृहस्पति ग्रह भी माना गया है। तो दोस्तों, हमें कभी भी अपने घर से हल्दी खत्म होने देनी नहीं चाहिए, इससे हमें गुरुदोष भी लगता है। तो हमेशा ध्यान रखें कि हल्दी कभी भी ख़त्म ना हो। यदि ख़त्म होती है तो आप एक अलग से छोटे डब्बे में हल्दी को करके माँ अन्नपूर्णा के सामने रखें और हमारे किचन में अन्नपूर्णा माता की फ़ोटो ज़रूर होनी चाहिए दोस्तों। तो हमेशा उनके सामने एक हल्दी का डब्बा छोटा बनाकर रखें, हल्दी को कभी भी ख़त्म ना होने दें। दोस्तों, चावल यानी धान हमारे देश में बहुत ज़्यादा उत्पन्न होता है और माता लक्ष्मी को अति प्रिय माना जाता है। कुछ लोग मानते हैं कि हमारे घर में जो चावल होता है वो ज़्यादा ना रखें क्योंकि उसमें कीड़े पड़ जाते हैं, घुन पड़ जाते हैं। लेकिन दोस्तों, ऐसा नहीं है। आपको अपने घर में चावल को कभी भी ख़त्म नहीं होने देना चाहिए, क्योंकि चावल और आटा ये ऐसी चीज़ें हैं जो हम देवी देवताओं को समर्पित करते हैं दोस्तों। तो इसका संबंध जो है शुक्र से है। इससे शुक्र से हमें ऐश्वर्य प्राप्ति होती है, भौतिक सुखों में वृद्धि होती है दोस्तों। तो चावल को कभी भी खत्म नहीं होने देना चाहिए अपने घर से। आप चा, कुछ ही चावल अपने घर में रखें, अगर ख़त्म हो रहा है उससे ख़त्म होने से पहले ही अपने घर में चावल को मंगा लें, बिल्कुल भी समाप्त ना करें दोस्तों। दोस्तों, चौथी चीज़ है नमक। नमक का डब्बा हमेशा ही भरा रहना चाहिए दोस्तों। इससे जो है हमारे घर में राहु केतु सारे दुष्प्रभाव जो होते हैं उससे हमें बचत होती है, यह हमें बचाता है। तो हमारा जो नमक का डब्बा हो वो हमेशा ही भरा रहना चाहिए। इस तरह इससे हमारे घर में सभी तरह की नकारात्मकता जो होती हैं वो दूर होती हैं, यानी निगेटिविटी जो होती है वो दूर होती है। इससे जितने भी बिगड़े काम होते हैं वो बनते हैं। तो कभी भी नमक का डब्बा खाली ना छोड़ें। और दोस्तों, अगर आप हर हफ्ते नमक का पोछा लगवाते हैं तो आपके घर से जितनी भी निगेटिविटी है वो सारी ही दूर हो जाती है। तो आप हमेशा ध्यान रखें कि अपने घर से नमक का डब्बा कभी भी खाली। पांचवी चीज है तेल। सरसों का तेल हमारे घर में हमेशा ही रहना चाहिए, या यदि हम खा रहे हैं तो भी और नहीं खा रहे हैं तो भी। वैसे तो आप जानते ही हैं सरसों का तेल जो होता है हमारी सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। तो आप सरसों के तेल में भी खाना पकाएं तो बहुत ही अच्छी बात है। यदि आप नहीं खाते हैं तो भी सरसों का तेल रखना चाहिए। और शनिवार को सरसों के तेल का दीपक ईशान कोण में लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे हमारे घर में कभी भी शनि दोष नहीं होता है। तो हमेशा अपने घर में सरसों का तेल मंगवा कर रखें और कभी भी खत्म ना होने दें। ये सारी ही चीजें हैं, ऐसी पांच चीजें हैं। आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कौन-कौन सी चीजें अपने किचन में समाप्त नहीं होने देने चाहिए, इससे हमें बहुत दोष लगता है दोस्तों। तो आशा करती हूँ कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। चैनल पर अगर नए आए हैं, अचानक से मेरी आवाज़ सुन ली है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट बॉक्स हर हर महादेव जरूर लिखें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।